Hello and welcome to the studio members. TCS को आज के दिन हमने ट्रेड किया था एंड इसे हम कॉन्स्टेंस बोलेंगे या कॉन्स्टेंस नहीं कह सकते, स्टॉक सिलेक्शन का प्रोसेस है क्योंकि टीसीएस को ही हमने भी ट्रेड किया है एंड हमारे एक स्टूडेंट नारायण साहब ने भी टीसीएस को सेम लेवल से ट्रेड किया था। ये देखिए, ये कुछ मार्किंग्स हैं, अभी आगे चल करके स्टॉक को और भी अच्छी तरह से समझेंगे। एक ग्रीन कलर की कैंडल है ये वाली, इस एक कैंडल को अपना एक हाई मानते हुए प्राइस देखिए यहाँ से डाउन साइड की तरफ आया ना, सेम लेवल ये जो ग्रीन वाली कैंडल है, प्राइस हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल के ब्रेकआउट पर, और ये ग्रीन कैंडल का जो लो है मेरा, ये इंपॉर्टेंट था। प्राइस ने आज इस रेजिस्टेंस को अप में जाकर के, मतलब एक गैप अप करके ओपनिंग दी है। देखिए इस एक पॉइंट से डाउन साइड में यहाँ से लेकर के अप में एक गैप अप ओपनिंग दी और प्राइस यहाँ से मेरा अप साइड की तरफ चला गया। रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट हो जाने के बाद में सेम जिस कैंडल को मार्क किया उस कैंडल के ब्रेकआउट होने के बाद में इस स्टॉक को टीसीएस को हमने ट्रेड किया है। प्रीवियस में जब हम इसको देखेंगे डे टाइम फ्रेम पर ही तो आपको एक अच्छा रेजिस्टेंस मिलेगा। जैसे कि दो या तीन ग्रुप यहाँ पर हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं, डाउन से लेकर के चलेंगे। सबसे पहला ग्रुप होगा मेरा अप में ये वाला, एंड इसके बाद में सेकंड ग्रुप होगा ये वाला, एंड थर्ड जो ग्रुप है वो ये वाला है। अब इसको और एक्सटेंड कर लेंगे हम अगर अपनी थर्ड वाली लाइन को, तो एग्जैक्ट सपोर्ट पर पहुंचेंगे। सेकंड को एक्सटेंड करेंगे तो अगेन सेकंड सपोर्ट पर, एंड थर्ड को एक्सटेंड करेंगे तो एक तरह सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस तक हम यहाँ पर पहुँचते हैं। प्राइजेस के ब्रेकआउट या फिर उसके जो रिएक्शंस हैं हमारे लेवल्स पर हुए हैं। लोअर टाइम फ्रेम पर जब हम देखेंगे तो प्राइस ने क्या किया है, एक गैप अप ओपनिंग देने के बाद में, वैसा तो नहीं कि प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दे दी हम फट से एंट्री ले लेंगे, हमें हमारा एक प्रॉपर एंट्री सेटअप चाहिए, एक स्टॉप लॉस सेटअप चाहिए, जो कि नारायण साहब ने भी फॉलो किया है और हम दोनों ही लोगों ने सेम लेवल, लगभग लगभग उन लोगों का सेम ही लेवल था हम दोनों ही लोगों का। देखिए ये एक रेजिस्टेंस लेवल है ना, प्राइस ने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया अप साइड की तरफ। अब अगर इसके नीचे हम लोग ट्रेड करते तो कर सकते थे, बट कंफर्मेशन नहीं थी। डाउन साइड के सपोर्ट्स ये वाले थे। अब अगर डाउन से करना था तो हमें इस वाली रेंज से डिलीट करना था, इसको ट्रेड करना था, और अगर अप में करना था तो अप वाले इस, इस वाले लेवल से हम इसको ट्रेड कर सकते थे। तो एक काफ़ी अच्छा trading सेटअप था, एक काफ़ी अच्छे कंफर्मेशंस थे, काफ़ी अच्छा हम, हमको रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो भी टीसीएस के अंदर मिला। अभी इसके अंदर हम लोग सबसे पहले अपनी ट्रेड बुक ओपन करते हैं और ट्रेड बुक में समझने की कोशिश करेंगे कि कितनी क्या क्वान्टिटीज थी और प्रॉफिट कितना क्या हम लोग बुक स्टूडेंट्स लॉग इन कर लेते हैं। अगर आपने मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो उसको आप ज्वाइन कर सकते हो। सो इसको एस्प्रेसो परफेक्ट लॉगिन है। ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग अपनी पोजीशन बुक ओपन करेंगे। सो पोजीशन बुक में ओवरऑल आप देख सकते हो 15,862 का प्रॉफिट ओवरऑल हमने आज के सेशन में बुक किया था, जो कि इंट्राडे के अकॉर्डिंग एक काफ़ी अच्छा और सेटिस्फाइंग प्रॉफिट है। एंड एक बार इसको रिफ्रेश कर लेते हैं फिर से। परफेक्ट, 15,000 प्लस का प्रॉफिट है। एक स्मूथ ट्रेड बोलते हैं ना कि टीसीएस में आज एक स्मूथनेस दिखाई पड़ी थी। ऑर्डर बुक में आप देखोगे 450 क्वांटिटीज़ का ऑर्डर हमने लगाया था, लगभग 450, 447 क्वांटिटीज़ आ रही थी जब हमने हम अपने रिस्क को कैलकुलेट कर रहे थे। तीन क्वांटिटीज़ थोड़ी सी हमने और एक्सटेंस के अंदर बढ़ा दी थी, 450 क्वांटिटीज़ हो गई थी। एंट्री हमने ली थी इसमें double three four two point seven five पर एंट्री थी, स्टॉप लॉस double three three six point zero five पर हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ था। सो इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं फिर से। परफेक्ट। एंड इसके अंदर जो हमने अपने टारगेट्स बुक किए हैं 3378, मतलब 3380 पर हम बुक कर सकते थे, बट दो रुपये नीचे बुक किए। हाँ, स्टॉक उसके बाद में अपसाइड के ऊपर चला गया था।
सो एक अच्छा trading सेटअप, एक अच्छा एग्जीक्यूशन था। आइए इसको और भी अच्छे से समझते हैं एंड डे टाइम फ्रेम पर क्या एनालिसिस थी, लोअर टाइम फ्रेम पर क्या एनालिसिस, एक एक पॉइंट को समझने की कोशिश करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं अपना ये आज का वीडियो। तो welcome to the world of candles. <laughs> Candles की जो दुनिया है ना छोटी सी, जब भी हम लोग काम कर रहे होते हैं ना या फिर प्राइस को रीड कर रहे होते हैं तो बाहर जब अपना लैपटॉप या कंप्यूटर बंद करके जब बाहर जाओ तो दिमाग में वही कैंडल्स वगैरह चला करते लगता है ना कि ये भी अपनी एक, ये इनकी अलग एक दुनिया है, कैंडल्स की अपनी अलग दुनिया है। Day time frame, lower time frame, swing high, swing low, ये वो सब जब इतना दिन भर आप पढ़ते रहो ना, बाहर जाओ तो लगता है कि अरे वो अलग दुनिया है और ये दूसरी दुनिया है। <laughs> चलिए फिलहाल देखिए एकदम सिंपल वे में हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे आज के दिन। जो स्विंग हाइज और स्विंग लोज होते हैं, जैसे कि जितनी भी मार्किंग्स हैं इन सबको हम कर देते हैं डिलीट, और प्रॉपर वाइट बोर्ड तो नहीं ओपन करेंगे, लेकिन यहीं पर हम आपको बहुत सारी चीज़ें समझा सकते हैं। जैसे कि प्राइस के low high low high low high low, ये है ना। प्राइस में एक चीज़ सिंपली बहुत कॉमन हम देख सकते हैं कि ये जो लोज है ना, ये टूटने के बाद में प्राइस एक हाई लगाता है। मतलब ये वाला जो लो है, लो के बाद में मार्केट एक हाई लगा रहा है। इन लो लगा देने के बाद में मार्केट फिर से एक हाई लगा रहा है। कोशिश ये करनी कि प्राइस जब मेरा गिरे या फिर प्राइस जब डाउन trend में हो तो कोशिश ये करिए कि आप ट्रेड भी जो एग्जीक्यूट करो वो शॉर्ट साइड की तरफ हो। प्राइस जब मेरा अप साइड की तरफ जाए या फिर अप trend में जब मार्केट हो तो हमें हमेशा ये कोशिश करनी है कि जो भी ट्रेड हम लें वो अप डायरेक्शन की, लेकिन प्राइस अप में जाने के बाद में कहीं ना कहीं एक लो पॉइंट ज़रूर लगाएगा। मतलब higher high, higher low, lower low, lower high, ये चलता रहता है, ये कॉमन है, ये हमेशा से चलता आया है और चलता रहेगा। कोई नया मूव नहीं होगा मार्केट का। लोअर लो लोअर हाई, हमारा काम ये होगा इन लोअर लो और लोअर हाइज को समझने का, इनको पढ़ने का। जब प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिर रहा है तो अगर हम कहीं से कहीं से का मतलब कि अगर हम ये प्रिडिक्ट कर पाएँ कि किस पॉइंट से मार्केट के अंदर अप मूव आ सकता, किस पॉइंट से अप मूव आने की सबसे ज़्यादा चांसेस हैं, हमें वो पॉइंट्स फाइंड आउट करने हैं। टीसीएस के आज के ट्रेड की मदद से हम लोग इसी एक पॉइंट्स को समझने की कोशिश करेंगे। सीधे आते हैं हम लोग टीसीएस में डे टाइम फ्रेम पर। देखिए दो कैंडल्स होंगे यहाँ पर जो कि हम मार्क करेंगे, एक है हमारी बेरिश कैंडल और एक है मेरी बुलिश कैंडल। बुलिश कैंडल कौन सी है? ये वाली। बेरिश कैंडल कौन सी है? ये वाली। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे बुलिश कैंडल से। बुलिश कैंडल क्यों इंपॉर्टेंट? देखिए यहाँ पर मार्केट ने एक लो लगाया था, है ना, और इस लो लगा देने के बाद में अब से कहीं से हाई है, लो है, high low high again low high, और यहाँ तक लो लगा और फिर से ये हाई। क्लियर है ना? क्योंकि इस कैंडल ने मेरे लो लगाया है, लो लगा देने के बाद में एक हाई लगा और मार्केट ने क्या किया है, हमारी इस वाली कैंडल के लो को एज ए सपोर्ट रिएक्ट किया है। समझते चलिएगा इसको।
हमारी नाइन्थ ऑफ मई की कैंडल के लो को एज अ सपोर्ट प्रिडिक्ट किया है, एज अ सपोर्ट रिएक्ट किया है और मार्केट यहाँ से सपोर्ट ले रही है। मतलब इस कैंडल की रेंज के अंदर ही सारी trading चल रही है। और जब मार्केट ने डाउन साइड की तरफ क्लोज किया तो मार्केट ने एक नया लो लगा दिया। ये वाला लो इंपॉर्टेंट, वैसे ही हमारे लिए इन दोनों ही कैंडल्स के लोज इंपॉर्टेंट हैं। दूसरी चीज, प्राइस अगर इस ग्रीन कैंडल से आप समझिए, प्राइस अगर इस ग्रीन वाली कैंडल का लो सपोर्ट है, सपोर्ट कैसे कि मार्केट हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे की तरफ अगर ट्रेवल कर रही है तो ये एक सपोर्ट, मतलब सपोर्ट ब्रेक करके मार्केट मेरी नीचे। और अगर मार्केट हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल के ऊपर जाकर के ट्रेड करती है तो ये एक बोलेंगे हम लोग कि प्राइस ने अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है, सपोर्ट लिया है, ऊपर गई। सिंपल है ना। किसी भी एक लेवल या किसी भी एक पॉइंट पर, जैसे ये मेरा एक लेवल है, प्राइस हमारा अगर इस लेवल के ऊपर है तो ये सपोर्ट, मतलब इस लाइन की अपर रेंज एक सपोर्ट, डाउन से है तो डाउन रेंज एक रेजिस्टेंस। क्लियर है ना? इतनी सी चीज क्लियर करके अब आगे बढ़ते हैं। प्राइस ने हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल का लो ब्रेक किया, जो कि इतने दिन तक नहीं हुआ। कितने दिन? एक दो तीन चार पाँच छः सात, है ना, one week and two days तक लगातार मार्केट ने यहाँ पर एक सपोर्ट लिया। और यहाँ पर देखिए नाइनटीन्थ ऑफ मई को प्राइस ने अपना सपोर्ट ब्रेक कर दिया। सपोर्ट ब्रेक कर देने के बाद में देखिए क्या हुआ है, हमारी इस ब्लैक वाली कैंडल को भी प्राइस ने ब्रेक किया। कब? ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई को। अच्छा, इस कैंडल को याद रखिएगा। अब यहाँ पर एक शॉर्ट एनालिसिस करेंगे जल्दी से हम लोग। यहाँ पर क्या हुआ है, इस ब्लैक वाली कैंडल को, यानी कि नाइनटीन्थ ऑफ मई की कैंडल को ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई की कैंडल ने डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर दिया। अब यहाँ से अगर मार्केट वीक है, वीक मार्केट में क्या होना चाहिए कि प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिर जाए, बट कल की trading सेशन में मार्केट अगेन मेरी नाइनटीन्थ ऑफ मई की कैंडल की रेंज के अंदर आकर के ट्रेड करने लग गई। आज की जो मार्केट की ओपनिंग थी ट्वेंटी सेवन्थ, मतलब कल की रेंज को भी, फ्राइडे का जो सेशन था, फ्राइडे के सेशन को भी ब्रेक करके अपसाइड की तरफ, मतलब एक गैप अप ओपनिंग दी। हमने क्या कहा कि यहाँ से प्राइस ने लो लगाया और लो लगा देने के बाद में अगेन यहाँ पर एक हाई लगा और प्राइस यहाँ से मेरा नीचे, मतलब कि एक ये रेजिस्टेंस पॉइंट बना मेरा स्विंग हाई जिसको हम बोलेंगे, और एक रेजिस्टेंस पॉइंट ये है, ये भी मेरा स्विंग हाई है। मेरे लिए ये दोनों कैंडल्स इंपॉर्टेंट। और यहाँ पर क्योंकि इस कैंडल ने एक हाई लगाया था और हाई लगा देने के बाद में प्राइस हमारी यहाँ से डाउन साइड की तरफ गिर गया था, लो हाई और लो। ये समझ पा रहे हैं? इन दोनों पॉइंट्स को देखिएगा, ये वाला और ये वाला, इस रेंज के अंदर आकर के मार्केट ट्रेड कर रही है पिछले दो दिन से। और ये मेरा एक रेजिस्टेंस पॉइंट बना क्योंकि यहाँ से मार्केट आ जाने के बाद में यहाँ तक हमारी मार्केट आई है और यहाँ से नीचे की तरफ गिर गई। हम ये कह सकते हैं कि मार्केट जब चल रही होती है तब स्विंग हाई स्विंग लो को प्रेडिक्ट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन जब मार्केट चल चुकी है तब तो बहुत आसानी से हम लोग कह सकते हैं ना कि एक स्विंग हाई और ये लो है। ये वाला हाई कब लगा? ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई को लगा ये वाला हाई। ये वाला हाई कब लगा? ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई को। मतलब प्राइस यहाँ पर एक स्विंग हाई और स्विंग लो लगा चुका है। अब हमें ये मालूम है कि जो स्विंग हाई और स्विंग लोज होते हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, मतलब कि ये दोनों ही पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। अब नाइनटीन्थ ऑफ मई की रेंज के अंदर आकर के ट्रेड करना और अगेन मार्केट का मेरे स्विंग रेजिस्टेंस तक पहुंच जाना, प्राइस का ये रेजिस्टेंस पॉइंट, ये वाला पॉइंट रेजिस्टेंस, क्लियर है। इस तरह से एक एक करके, मतलब कोई भी कैंडल है वो दूसरी कैंडल से जुड़ी रहती है।
हमें अगर प्राइस को रीड करना है तो एक कैंडल एक से दूसरी, दूसरी से तीसरी कैंडल, ऐसे रीड करते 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 आगे की तरफ जब आप बढ़ते चले जाओगे कनेक्शन मिलेगा। कनेक्शन से ही आगे आपको कन्विक्शन मिलेगा, कन्विक्शन से आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर पाओगे। समझ पा रहे हैं ना? थोड़ा सा समय दीजिए मार्केट, एकदम से अगर करने की आप कोशिश करोगे तो मे भी हो सकता है कि आप गिर पड़ो, चोट लगे। धीरे धीरे थोड़ा सा समय दो, सीखने की कोशिश करो। अपनी फील्ड में हो, सिर्फ इसी फील्ड में नहीं, आप किसी भी फील्ड में जब प्रोफेशनलिज्म एक हासिल करने जाते हो समय लगता है। जब आप ब्रोकर से अकाउंट ओपन करवाने जाओ तो वो आपसे ये नहीं पूछते कि आप हाई स्कूल पढ़ो, फिफ्थ पढ़ो, आप बी कॉम हो, बी एड हो, आप क्या हो, कुछ नहीं। आप बस उसको अपना आईडी दो, अपना पैन कार्ड दो, ओपन हो जाएगा, भले ही आपको कुछ ना आता हो। तो जब यहाँ पर इस तरह के लोग आते हैं तो उनको लगता है नहीं ये तो मार्केट है, ऐसा प्रॉफिट वगैरह बुक करो, निकलो यहाँ से। मेजॉरिटी इन्हीं तरह, इसी तरह के लोगों की है। तो लोग जो कहते हैं ना कि 95% ट्रेडर फेल है, 90% ट्रेडर फेल है, इसीलिए फेल है। जो समझदार हैं उनको मालूम है कि कैसे काम कैसे करना है, जिनके पास पेशेंस है उनको मालूम है काम कैसे करना है। और दूसरी तरह के जो ट्रेडर्स हैं वो क्या, वो गैम्बलर, उन्हें सब गैम्बलिंग, एक दिन आए दो दिन आए चले गए और बाद में जाकर के मार्केट को ब्लेम करना। फिलहाल ये सब दूसरी चीज़ें हैं, कभी फिर कभी इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे, अभी ट्रेड के ऊपर फोकस करते हैं। ये पॉइंट्स अपने हो गए, ये पॉइंट्स याद रखिएगा, ये रेजिस्टेंस पॉइंट है जिनको कि डे टाइम फ्रेम पर हम लोगों ने एनालाइज किया है। प्राइस अगर मेरा वीक होता तो उस लेवल से डाउन साइड की तरफ ही निकल जाता, ये गैप अप ओपनिंग नहीं देता। कल भी देखिए इसने गैप अप ओपनिंग दी और आज भी ये गैप अप ओपनिंग दी, तो हमारी इस वाले लेवल से, हमारी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई के सपोर्ट से ये अपसाइड की तरफ चला गया। समझ पा रहे हैं ना, प्राइस किस तरह से अपने हाइस को ब्रेक करता चला जा रहा है और अपने लोस को प्रोटेक्ट कर रहा है। ये वाला लो पॉइंट, ये वाला लो पॉइंट और ये वाला लो। अब लोअर टाइम फ्रेम पर आइए, फाइव मिनट्स में समझने की कोशिश कीजिएगा। एग्जैक्ट हमारे सपोर्ट से मार्केट अपसाइड, यहाँ पर जब हमने एंट्री ली है तो मार्केट ने ये वाला एक स्विंग लगाया और स्विंग लगाते लगाते प्राइस यहाँ पर क्या कर रहा था ना, अपने वॉल्यूम्स को इंक्रीज कर रहा था। यहाँ पर भी volume इंक्रीज हुई है और इस वाले पॉइंट पर भी वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई हैं। हमारी दस बजकर बीस मिनट की ये जो कैंडल है ना, ये इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसका क्लोज प्राइस हम मार्क करेंगे, सॉरी ओपन प्राइस हम मार्क करेंगे। ओपन प्राइस जब आप मार्क करोगे तो double three four two point seven five पर आप जाओगे। एग्जैक्ट ये मेरा एंट्री पॉइंट बना, स्विंग लो मेरा स्टॉप। तो टारगेट्स के लिए हमने क्या किया, simply double three eight zero के लेवल आप मार्क कर लो। अभी देखिए आपको पता चलेगा कि क्यों मार्क ये हो गया ना, ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। इन रेजिस्टेंस को देखते हुए हमने यहाँ पर जो अपने टारगेट्स रखे थे, देखिए हम आपको बता रहे हैं डबल थ्री एट जीरो यहाँ तक मार्केट गई है, बट जो एक्चुअल टारगेट्स हमें इसके अंदर बुक करने थे कहीं double three six zero six five, double three six five ये वाला लेवल सबसे पहला टारगेट मेरा ये था, क्योंकि जब आप देखोगे ना प्रीवियस रेजिस्टेंस पॉइंट्स तो इस लेवल से निकल जाने के बाद में ये कुछ पॉइंट्स बने हैं, यहाँ पर मार्केट रुक सकती थी। बट प्राइस की एक्टिविटी को देखते हो, क्योंकि यहाँ पर वॉल्यूम्स लगातार बढ़ती चली जा रही थी, वॉल्यूम्स भी बढ़ रही थी और प्राइसेस के जो मूवमेंट थे ना वो भी अच्छे खासे आ रहे थे।
तो जो राउंड नंबर के अकॉर्डिंग हमने क्या किया, डबल थ्री एट जीरो पर अपने जितने भी टारगेट्स सारे के सारे हमने बुक करने की कोशिश की। फिर भी इससे थोड़ा सा मे बी दो रुपये नीचे ही हमको टारगेट मिला था, डबल थ्री सेवन एट, ये हमारा टारगेट पॉइंट बना। तो जितनी भी क्वांटिटीज़ थी सारी की सारी यहाँ पर हमारी निकल गई। ओवरऑल जो आज का हमारा trading सेटअप था ये वाला था। अब देखिएगा टीसीएस के अंदर क्या होता है। एक थोड़े दिन पहले हमने अपनी क्लास में एक चैप्टर पढ़ा था गैप अप और गैप डाउन को लेकर। टीसीएस में एक गैप, ये वाला गैप, और ये गैप 101% फिल होगा। ये वाला गैप और ये वाला गैप होता ही होता है। गैप फिल करने का तरीका अलग होगा, लेकिन ये गैप फिल जरूर होगा। 405 से लेकर के 443 का लेवल ये ज़रूर से ज़रूर फिल होगा। आप टीसीएस को देखते रहो, आप टीसीएस को ऑब्जर्व करते रहो। आप देख लेना 3405 और 3440, ये पचास रुपये का ये जो गैप का एरिया है ना, चालीस पचास रुपये का, ये फिल ज़रूर होगा। ओके, हम लोग इसको रखेंगे अपनी वॉच लिस्ट में, फिर से मौका मिलेगा, फिर से हम टीसीएस को ट्रेड करेंगे। ओवरऑल आज का ये अपना trading सेटअप था। आई होप कि आपने समझने की कोशिश की होगी और समझ में आई होंगी चीज़। अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट trading सेशन में, यानी कि कल कोई भी अच्छा स्टॉक हमको मिलेगा तो ज़रूर से ज़रूर हम उसको अपने पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर मॉर्निंग में शेयर करेंगे आप लोगों के साथ। Thank you, good bye and we will meet again.